हेलो मेरे प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन नीट 2022 का पूछा गया है। If the screen is moved away from the plane of the slits in Young double slit experiment then the, तो लीनियर फ्रिंज विड्थ और एंगुलर फ्रिंज विड्थ, इन दोनों को ज़रा देखते हैं। जो एंगुलर फ्रिंज विड्थ होता है उसका जो फार्मूला होता है मेरे प्यारे बच्चों होता है alpha is equal to lambda by small D, और अगर लीनियर फ्रिंज विड्थ की बात करें जिसको हम बीटा बोलते हैं वो होता है lambda capital D by small D. जरा समझें, यहाँ पे ये दो स्लिट्स हैं एस वन और एस टू, उनके बीच के जो सेपरेशन होता है उसको हम स्मॉल डी से दिखाते हैं, और जो स्क्रीन और स्लिट्स के बीच का डिफरेंस डिस्टेंस होता है उसको हम लोग डी दिखाते हैं, कैपिटल डी से। तो कह रहा है कि स्क्रीन को मूव करा रहा है from the plane of the slits in Y D S C, ठीक है। तो अगर देखो आप एंगुलर फ्रिंज विड्थ की बात करो तो वो कैपिटल डी पे तो डिपेंड ही नहीं कर रहा। आप यहाँ पर लिख सकते हो कैपिटल डी, कैपिटल डी पर डिपेंड नहीं करता, डिपेंड नहीं करता कौन, angular fringe width, angular fringe width, okay. लेकिन लीनियर फ्रिंज विड्थ की बात करें तो वो होता है lambda capital D by small D, यानी बीटा की वैल्यू यानी लीनियर फ्रिंज विड्थ की वैल्यू है वो बढ़ेगा जब कैपिटल डी की वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी। तो कह रहा है कि सेपरेशन बढ़ा रहा है, कह रहा है screen is move away from the plane of the slits in Young double slit experiment, तो यानी डी की वैल्यू बढ़ रही है तो इसका मतलब है कि linear separation of the fringes क्या होंगे, वो इंक्रीज करेंगे। तो हम बोल सकते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। इसमें देखिए कह रहा है linear separation of the fringes decreases, जो गलत है, ये गलत है। दूसरा कह रहा है angular separation of the fringes increases, नहीं ये तो डिपेंड ही नहीं करेगा। फिर कह रहा है angular separation of the fringes decreases, ये भी नहीं डिपेंड करेगा। तो सही कौन सा है, D option, linear separation of the fringes increases, यानी जब कैपिटल डी की वैल्यू बढ़ाएंगे तो बीटा की वैल्यू बढ़ेगा, और अगर कैपिटल डी की वैल्यू घटाएंगे तो बीटा की वैल्यू घटेगा। यानी अगर सेपरेशन स्क्रीन और स्लिट्स के बीच का घटाया जाएगा तो जो लीनियर सेपरेशन है फ्रिंजेस के बीच का वो क्या करेगा, वो डिक्रीज करेगा। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि इसमें ये दे रखा है इंक्रीजेस, यानी ये option is the correct option, यानी option D is the correct option.